नमस्कार, the Nagari news की खास पेशकश चुनावी नगरी में आपका स्वागत है। पिछले एपिसोड में हमने बात की थी खींवसर की समीकरणों की। खींवसर में किस तरीके से Bjp और congress को टक्कर देने के लिए हनुमान बेनीवाल की पत्नी कनिका बेनीवाल मैदान में उतरी हुई हैं। तो अब इस कड़ी में हम बात करेंगे उस सीट की जो सीट सबसे टफेस्ट सीट में से एक मानी जा रही है, वो है देवली उनियारा की। उपचुनाव में देवली उनियारा की सीट जीतना Bjp और congress के लिए जितना नाक का सवाल बना हुआ है, उतना ही नाक का सवाल निर्दलीय Naresh Meena के लिए भी बना हुआ है। आपको बता दें कि देवली उनियारा की सीट पर टिकट घोषणा से पहले माना जा रहा था कि यहां पर सचिन पायलट की चलेगी, लेकिन एक बार फिर से सचिन पायलट को अपने ही समर्थकों से घेरने को देखने को मिला। केसी मीणा जिनको congress ने टिकट दिया है, उसके समर्थन में सचिन पायलट बिल्कुल भी नहीं थे, लेकिन सचिन पायलट की जो नसीहत थी, जो उनका पक्ष था, उसको नजरअंदाज करते हुए congress ने केसी मीणा को टिकट दिया। केसी मीणा हालांकि देवली उनियारा पर इतने कोई जमे हुए प्रत्याशी के रूप में नहीं माने जाते हैं कि उनको जनता एक पक्ष में होकर वोट दे। यहां पर अगर विधानसभा चुनाव 2023 की बात की जाए तो यहां पर हरीश मीणा ने congress की टिकट पर जीत हासिल की थी और लगभग 19,000 वोटों के अंतर से उन्होंने जीत भी हासिल की। लेकिन जब छह महीने के बाद loksabha चुनाव हुए थे तो loksabha चुनाव में congress के सामने सबसे बड़ा संकट था कि किस उम्मीदवार को उतारा जाए जो Bjp को टक्कर दे, क्योंकि इससे पहले हुए दो चुनावों में Bjp ने राजस्थान में loksabha की सभी 25 सीटों पर क्लीन स्वीप किया। लेकिन हरीश मीणा आगे आए, हरीश मीणा ने वहां से चुनाव लड़ा। सचिन पायलट जो congress के एक तरह से रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं, लेकिन कभी भी उनकी परवाह congress ने नहीं की। ये राजनीतिक गलियारों में हमेशा चर्चा का विषय बना रहता है। लेकिन loksabha चुनाव में सचिन पायलट ने पूरी जी जान एक करते हुए हरीश मीणा को जीत तो दिला दी, लेकिन ये जीत काफी नहीं थी, क्योंकि महज 2338 वोटों के अंतर से हरीश मीणा ने जीत हासिल करके loksabha की सीढ़ी पर कदम रखा था। अब हरीश मीणा के सांसद बनने के बाद ये सीट खाली हुई, तो यहां पर किसको उम्मीदवार बनाया जाए, ये सबसे बड़ा सवाल था। अगर सचिन पायलट की माने तो सचिन पायलट ने इस सीट से Naresh Meena का नाम आगे किया था, लेकिन congress ने उन पर भरोसा नहीं जताया और केसी मीणा को अपना उम्मीदवार बनाया। और माना यह जा रहा है राजनीतिक गलियारों में कि खुद सचिन पायलट केसी मीणा के टिकट से खुश नजर नहीं है।
इसके साथ ही हरीश मीणा की लोकप्रियता भी लगातार कम होती जा रही है। पिछले दिनों जब हरीश मीणा, अगर बात की जाए हरीश मीणा के जो भाई हैं नमो नारायण मीणा, उनसे मिलने Naresh Meena पहुंचे थे तो एक वीडियो काफी वायरल हुआ था जिसमें नमो नारायण मीणा ये कह रहे हैं कि उनके भाई ने ही उनकी राजनीतिक हत्या कर दी है, उनको टिकट नहीं दिलाया है, वो जीत हासिल कर ली। हालांकि उन वीडियो वायरल होने के बाद हरीश मीणा पर यह भी आरोप लगे थे कि उन्होंने देवली उनियारा की सीट को बेचा है। Naresh Meena ने ये सीधे आरोप लगाए थे, लेकिन इस बार Naresh Meena वो काफी मजबूत नजर आ रहे हैं। तो वहीं भाजपा की राजनीतिक चतुराई की अगर बात की जाए तो यहां से भाजपा ने राजेंद्र गुर्जर को उम्मीदवार बनाया है, यानी कि Naresh Meena और congress की लड़ाई में राजेंद्र गुर्जर को कहीं ना कहीं फायदा हो सकता है। ऐसे में देवली उनियारा के जो चुनाव हैं वह बिल्कुल खींवसर की तरह ही काफी रोमांचक बने हुए हैं, क्योंकि congress में Sachin Pilot की अनदेखी करते हुए केसी मीणा को टिकट दिया, तो वहीं Naresh Meena बागी होकर वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, जिनको हनुमान बेनीवाल का समर्थन मिल चुका है। तो वहीं रविंद्र सिंह भाटी भी Naresh Meena को इनडायरेक्ट रूप से अपना समर्थन दे चुके हैं। ऐसे में देवली उनियारा की सीट काफी रोमांचक बन चुकी है, क्योंकि वहां पर congress के केसी मीणा, Bjp के राजेंद्र गुर्जर और निर्दलीय Naresh Meena के बीच में सीधी टक्कर है। इसलिए इस उपचुनाव में देवली उनियारा को सीट को भी सबसे हॉट सीट माना जा रहा है, जहां पर दोनों ही प्रमुख पार्टियों के सामने सबसे बड़ी चुनौती होंगे Naresh Meena. अगली कड़ी में उपचुनाव होने जा रहे हैं और उसी की किसी सीट पर हम बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, आप देखते रहिए The Nagari News.